हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel RKG fish farm पे। दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबा दें। दोस्तों, आज काफ़ी दिनों बाद हमें अपने पौंड में आज दो मछली मरा हुआ मिला था, जिसे हम लोगों ने बाहर निकाल कर देखा ये ओवर फीडिंग के कारण मरा था और इसका साइज आप हमारे हाथों पर आसानी से देख पाएंगे। दोस्तों, ये काफ़ी बड़ा हो गया है, मैं इतना उम्मीद नहीं किया था। पर दोस्तों, वहीं आपको बता दें कि ऐसा Growth सीड में वेरिएशन होने के कारण हुआ है, क्योंकि सीड लेने वक्त जो सीड बड़े साइज का था वो Growth काफ़ी अच्छा कर गया है और वहीं जो सीड छोटे थे उसका Growth कम हुआ है। और दोस्तों, वहीं आगे जो दूसरी मछली मरा हुआ मिला था वो काफ़ी चौड़ा और बड़ा भी था, जिसका साइज इससे काफ़ी ज़्यादा था, जिसका वजन आप इस वीडियो में आसानी से देख सकते हैं, क्योंकि जो मछली बड़ा है वो देखने में काफ़ी ज़्यादा बड़ा ही लग रहा है और जो छोटा है उसे आप आसानी से पहचान पा रहे होंगे। और दोस्तों, वहीं जब हम लोगों ने इन दोनों मछलियों का वजन किया तो हमें इन दोनों में काफ़ी ज़्यादा वेरिएशन देखने को मिला। और दोस्तों, वहीं इन दोनों मछलियों का Growth ही इतना ढाई महीने में हुआ है, क्योंकि दोस्तों हम लोगों ने छः अप्रैल को बच्चा अपने पॉन्ड में स्टॉक किया था और आठ अप्रैल से हम लोग इसे फीडिंग करना शुरू कर दिए थे। वहीं शुरू में हम लोग इसे एविस कंपनी का फीड खिलाते थे, पर फीड का प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ने के कारण हम लोगों ने उसे शिफ्ट करके दयाल पे चला गया। और दयाल का फीड भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इसे मछलियाँ काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव होकर खाती है। और दोस्तों, वहीं आप लोग दोनों मछलियों का वजन देख पा रहे होंगे, जिसमें दोनों मछलियों का वजन 380 ग्राम है और वहीं एक मछली का वजन 220 ग्राम है और दूसरी मछली का वजन 180 ग्राम है, जिसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जिस बच्चे का साइज बड़ा था वो बड़ा हो गया है
और जिस बच्चे का साइज छोटा था उसका एवरेज वेट लगभग 120-130 ग्राम आसपास है। वहीं हम अपने पूरे तालाब के एवरेज वेट के बारे में बात करें तो 150 ग्राम से 160 ग्राम के आसपास है।
जो कि Biofloc Pond में ढाई महीने का काफ़ी अच्छा Growth है और वो भी बिना एरिएशन का। वहीं एरिएशन देते तो इससे काफ़ी अच्छा Growth हमें देखने को मिल सकता था।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।